नमस्ते बच्चों, कैसे हो आप सब? तो मैं आज लाई हूँ मेरी पाँचवीं कक्षा के लिए पाठ नंबर पाँच, लाला लाजपत राय जी। जैसे कि आप जानते हैं, लाला लाजपत राय जी हमारे संत भारत को आज़ाद करवाने के लिए अप एक देशभक्तों में से एक थे, जिन्होंने अपना, अपनी जान कुर्बान की थी। तो शुरू करते हैं। लाला लाजपत राय जी का जन्म 28 जनवरी अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को मोगा ज़िले के ठुड्डी गाँव में हुआ था। ये भारत के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी थे, जिन, जिन्हें पंजाब केसरी भी कहा जाता था। इनके पिताजी का नाम राधा कृष्ण था। राधा कृष्ण जो एक अध्यापक थे और, और एक वह उर्दू के एक लेखक भी थे। उनके पिताजी उर्दू में लिखते भी थे और उन्हें समय समाज सेवा का बहुत शौक था। वो दूसरों की सेवा करने में हमेशा ही तैयार रहते थे और उन्होंने अपने बच्चे की, अपने यानी कि लाला लाजपत राय जी की शिक्षा के लिए कोई कमी नहीं छोड़ी। एक बार जब लाला लाजपत राय जी छोटे बालक थे तब उनके माता पिताजी बीमार पड़ गए। तब उन्होंने अपने छोटे भाई बहनों को भी संभाला और अपने माता पिता की भी खूब सेवा की। जब उन्हें उनके पिताजी ठीक हो गए, स्वस्थ हो गए, तब उन्होंने पूछा कि नौकर कहाँ है? तो लाला लाजपत राय जी ने बड़ी विनम्रता के साथ उत्तर दिया कि वो तो पहले दिन ही यहाँ से भाग गया। तब उनके पिताजी ने हैरानी से और दुखी में, दुख में कहा कि तुम्हें हमारे कारण कितना कष्ट हुआ है। तो उन्होंने कहा कि नहीं पिताजी, मुझे तो इसमें बहुत सुख मिला है। फिर उन्होंने कहा कि बेटा, मुझे आशा है कि तुम बड़े होकर अपने जीवन में दे, देश की और दीन दुखियों की सेवा करोगे। इसी एक बार क्या हुआ, हम जब देश में भूकंप आया, अकाल पड़ा, तो लाला जी ने बहुत जगह जगह पे शिविर लगाया और लोगों की बहुत सेवा की। वे सच्चे मानव सेवी सेवी थे। उन्होंने भी वह अंग्रेजी में भी अच्छी तरह प्रकार से अच्छे विद्वान थे, परंतु फिर भी उन्होंने उर्दू में ही लिखा ताकि जन साधारण जो जनता है उनको भी अच्छे प्रकार से समझ आए। अपने देश के कल्याण के लिए लाला जी ने कई बार कई देशों में घूमे। वे एक बार गोपाल कृष्ण गोखले जी के साथ इंग्लैंड गए और बाद में वहीं से जापान चले गए, परंतु अंग्रेजी सरकार उनसे इतना डरती थी कि लाला जी को भारत में दोबारा आने की अनुमति नहीं देगी। फिर वे वहाँ से इंग्लैंड गए, वहीं से अमेरिका।
लाला लाला जी ने अपने देश के के हालात दुनिया के कोने कोने में पहचानना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अमेरिका में के अखबारों में लेख लिखे, पुस्तकें भी लिखी। उनके द्वारा अमेरिका में लिखी गई यंग इंडिया बहुत प्रसिद्ध हुई। पुस्तक का नाम है उनकी यंग इंडिया। भारत लौटने के बाद उन्होंने स्वतंत्रता स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेना शुरू कर दिया। तीस अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठाईस में लाहौर के एक आंदोलन में उन्होंने भाग लिया। तब अंग्रेजी, अंग्रेज़ों द्वारा लाठी चार्ज करने पर बुरी तरह से घायल हो गए और सतारह नवंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को उनका देहांत हो गया। परंतु जब उनके ऊपर लाठियाँ बरसाई जा रही थी तो उन्होंने एक कथन कहा था कि मेरे शरीर पर पड़ी एक एक लाठी अंग्रेजी सरकार के कफन की कील बनेगी। उनकी ये बात सत्य हुई और उसके बाद हमारे देश, हमारे हमारे जहाँ, हमारे देश में कितने ही क्रांतिकारियों बने और उनके प्रयत्न से हमारा देश जल्दी ही आज़ाद हो गया। इस प्रकार इस पाठ में लाला लाजपत राय जी के बारे में, लाला लाजपत राय जी के बारे में बताया गया है। तो आप सभी बच्चों ने ये पाठ को अच्छी प्रकार से पहले पढ़ना है। पढ़ने के बाद लाला लाजपत राय जी के बारे में आपने एक निबंध तैयार करना है। धन्यवाद।